इस वक्त पूरी दुनिया भर में सबसे जादा चर्चा का विशे चिंता का विशे बना हुआ है सबसे जादा तेजगती से फैलने वाला वारस कोरोना वारस जिसकी वजह से तमाम सेलिब्रिटीज परिशान है तमाम लोगों के जहन में तमाम सवाल है कैसे इसे खत्म किया जाए इसके एंटी डोस को बनानी की तैयारियां चल रही है लेकिन इससे पूरी तरह से फत्र नहीं मिल पाया है जिसके कारण यहां हम आपको बताना चाहेंगे एक नई खबर आई है आस्ट्रेलिया से एक बड़े दिगज अभिनेतार उनकी पत्नी को लेकर कि इस बिमारी से वो भी ग्रसी थे इस बिमारी के कारण उन्हें भी बहुत जादा नुकसान हुआ है चिंता की विशय यह है क्योंकि उन्होंने इस बिमारी का पता तो लगाया टेस्ट पॉजिटिव रिजल्ट के साथ सामने आया है लेकिन इसके कारण चिंता और भी जादा बढ़ गई है कितने बड़े कलाकार को इस बिमारी का सामना करना पड़ा है बताना शाहें कि हम आपको यहां पर अपने से रिपोर्ट में आई इस खबर के बारे में जिसमें हॉलिवोड के बड़े स्टार की हम बात कर रहे हैं नाम है उनका टॉम हैंक्स और उनकी पतनी रीता विलसन की हम बात कर रहे हैं जिस बिमारी से ग्रसी थे ग्रसी थे इसे एकर उन्होंने रिसेंटली एक पोश्ट भी शेयर किया और पोश्ट में उन्होंने सारी बाते शेयर की पोश्ट में उन्होंने काफी कुछ लिखा पोश्ट में उन्होंने काफी कुछ कहा हम आपको बताना शाहेंगे अपने इस रेपोर्ट में पोश्ट में उन्होंने इस जांकारी दी कैसे इस बिमारी के कारन उन्हीं काफी जादा तकलीफ हुई हैं और इसके कारण में जर्द में लग रहे हैं । इस बारे में उस् Where bein भान वहन नहीं तोड़ा ठका हुआ मैंसुस कर रहे थे ऐसा लग रहा था मानुष जुकाम और फोड़ा शरीमें दर्द है रीटा यानि कि उनकी पतनी को थोड़ी ठंड भी लग रही थी थोड़ा बुखार भी था चीजों को सही तरीके से निभाने के लिए जैसा कि अभी दुनिया में हर जगा ज़रूरी है हमने कोरोना वाइरस के लिए टेस्ट कराया और इस टेस्ट को साकारात्मक पाय अब हम क्या कर सकते हैं जगित साधिकारियों की प्रोटोकॉल का हमें पालन करना ही पड़ेगा हमारा टेस्ट किया जाएगा और लोगों के स्वास्त के लिए और उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए हमें अलग किया जाएगा अब इस तर्च से गुज़र रहे हैं और ट्विट उनका ये वारल हो गया है सोशल मीडिया पर देख सकते हैं आप कितने खुश नजर आते थे ये दोनों लेकिन इस बिमारी के कारण और एक्टर टॉम हैंस अपने पतनी रीटा के साथ इस बिमारी के कारण बहुत जादा परिशान और चिंता में हैं जिसकी बहुत जाँ